जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित, और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी एंड bank निफ्टी में हमारा आज के लिए क्या व्यू था, किस तरीके से मार्केट ने इंपॉर्टेंट लेवल्स को तोड़ा है, उसके बाद हल्की फुल्की रिकवरी हमें एंड में देखने को मिली है। कल हम किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, कौन कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स हमें जो वॉच आउट करके रखने हैं, वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। वर्ल्ड मार्केट से अपने को क्या क्यूज़ मिल रहे हैं, आज जो आईटी सेक्टर में एक क्रैश हुआ है, आ, अब आईटी सेक्टर के लिए कौन कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स है, सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं लगभग फोर थाउजेंड लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देंगे। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहली चीज़, आज का जो पूरे इस फॉल का अगर कोई हकदार है तो उसका अवार्ड जाता है हमारे आईटी सेक्टर को। साढ़े चार परसेंट डाउन हमारा आईटी सेक्टर है। इन्फी लगभग अगर आप देखें आईटी सेक्टर्स के मैं स्टॉक्स आपके लिए लगा देता हूँ, सात परसेंट डाउन इन्फोसिस, साढ़े तीन percent down TCS, HCL Tech दो परसेंट डाउन, माइंट्री साढ़े ती पौने चार परसेंट डाउन, टेक महिंद्रा साढ़े चार परसेंट डाउन, एम्फेसिस लगभग छः परसेंट डाउन, नौकरी सबसे कम डाउन था आज के दिन, नौकरी और कोफोर्ज अराउंड दो परसेंट के आसपास डाउन, विप्रो लगभग पौने चार परसेंट डाउन। तो आईटी सेक्टर में ब्लड बाथ क्रैश आप बोल सकते हैं इसे, एक mini crash I think IT sector के लिए ट्वेंटी थर्ड मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी के बाद वर्स्ट डे रहा है आईटी सेक्टर के लिए, इन्फोसिस के लिए। तो ये एक रिजल्ट बेस्ड जो सेलिंग हमें आज आईटी सेक्टर में देखने को मिली, मेनली वही रीज़न था जिसकी वजह से निफ्टी के अंदर प्रेशर देखने को हमें मिला है। बाकी अगर आप सेक्टर की बात करें, मेटल्स, ऑटो, एफएमसीजी ने संभालने की कोशिश करी, बट प्राइवेट बैंक्स के ऊपर जो क्रूड ऑयल दोबारा से एक सौ बारह डॉलर के आसपास पहुंच गया, उसका प्रेशर हमें देखने को मिल रहा है। वर्ल्ड मार्केट से अब क्या क्यूज़ मिल रहे हैं, देखिए वर्ल्ड मार्केट की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं, नाइन्टी थ्री पॉइंट्स नीचे डाउ जोन्स है, नैसडैक नैसडैक का तो अब फिक्स ही है, रोज़ वो गिरता ही रहता है, लगभग नब्बे पॉइंट नीचे नैसडैक इस वक्त है। तो वर्ल्ड मार्केट से तो कोई खास पॉजिटिव क्यूज़ अभी के लिए हमें दिखाई नहीं दे रहे हैं। शाम को पता चलेगा कि किस तरीके से हमें जो है अमेरिकन मार्केट्स में ट्रेड होता हुआ दिखाई देगा। आज यूरोपियन मार्केट्स बंद है तो वहाँ से अपने को कोई क्यू नहीं मिला है, केवल अपने मार्केट ओपन थे आज के दिन और अपने मार्केट में ज़बरदस्त वॉलेटिलिटी के साथ ट्रेड होता हुआ दिखाई दिया है। निफ्टी की अगर हम बात करें, देखिए ओपनिंग पे अपन ने क्या बात करी थी, टेलीग्राम ग्रुप जो लोग भी ज्वाइन नहीं है लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। फ्री ग्रुप है यार, मेरे कोई भी इंपॉर्टेंट लेवल्स होते हैं, अपडेट्स होती हैं, वो मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर देता हूँ। तो टेलीग्राम पे हमने क्या बात करी थी, for Nifty seventeen thousand one fifty and one sixty very important support zone, don't short Nifty until we break this level again, क्योंकि सुबह एक बार क्या हो गया था, इस लेवल से हमें बाउंस देखने को मिल गया था। बट उसके बाद मैंने यहाँ पे क्या लिखा था, below this, below seventeen one fifty and one sixty Nifty can fall toward seventeen thousand seventy five to fifty levels.
हमने देखा जैसे ही 17,140 और 150 से 160 का लेवल टूटा, हम लोग कहाँ पर आए, 17,075 से 17,050 के बीच में हमने एक बॉटम लगाया और यहाँ से एक बाउंस आना एक्सपेक्टेड था क्योंकि पुराना एक सपोर्ट लेवल 17,075 के आसपास हमें जो है दिखता है, एक स्विंग हमारा पुराना जो है वो हमें दिखाई देता है। तो इस लेवल से हमें इसीलिए बाउंस आता हुआ दिखाई दिया। प्लस अगर पुट राइटर्स की बात करें हम लोग तो आ, सबसे बड़ा पुट राइटर आज के दिन पे 17,000 के लेवल पे बैठा हुआ है। तो ये एक और चीज़ हमें देखने को मिल रही है। पीसीआर की हम बात नहीं करेंगे, आप लोग पीसीआर को देख के कहोगे भाई पीसीआर इतना ओवरसोल्ड है तो क्या हमें बाय कर लेना चाहिए। देखिए लेवल्स के ऊपर हमें ट्रेड करना होगा क्योंकि आज जो हुआ वो प्योर रिजल्ट बेस के ऊपर हुआ। जो आईटी के डिसअपॉइंटिंग नंबर्स स्पेशली इन्फोसिस के आए हैं उसकी वजह से ये चीज़ होती हुई दिखाई दी है। अब हो सकता है हमें कोई आईटी कंपनी सरप्राइज भी कर दे पॉजिटिव रिजल्ट से, तो पॉजिटिव ट्रिगर एक वो मिल जाए, बट अभी के लिए आईटी के ऊपर प्रेशर है और आईटी का हम लोग चार्ट देखेंगे और डिसाइड करेंगे कि कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स हमें आईटी में अब देखने को मिलेंगे। बट पहले निफ्टी की बात कर लेते हैं। देखिए निफ्टी में ये कौन सा पैटर्न बन रहा है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। प्लस अगर आप लोग, मैं बात करना भूल जाता हूँ इस टॉपिक के ऊपर, जो लोग जो भी ट्रेड आपने आज के दिन किया हो प्लीज़ उसे ज़रूर नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। स्टॉप लॉस अगर लगा हो तो क्यों लगा, ट्रेड आपने क्यों लिया, क्या लॉजिक के बेस के ऊपर लिया, वो ज़रूर लिखिएगा, जिससे आपका एक ट्रेडिंग जनरल जो है वो बन, बने हमारा कमेंट सेक्शन, और आप लोग उससे सीख पाएँ और इम्प्रूव कर पाएँ और आपके एक्सपीरियंस से भी कोई सीख पाए। तो ये ज़रूर मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा। ये एक इनवर्स हेड एंड शोल्डर हमें एक बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर इसका जो नेकलाइन है अराउंड ये 17,194 का लेवल जो है 17,200 आप मान के चलिए, 17,225। अगर 17,225 के ऊपर निफ्टी कल सस्टेन करता है, I would be looking to buy, और मेरा पहला टारगेट ऑन द अपसाइड में होगा एटलीस्ट 17,295 का, 17,295, मतलब 17,300 के टारगेट्स के लिए मेरा पहला टारगेट होगा। दूसरा टारगेट जो मेरा होगा वो 17,350 और तीसरा टारगेट जो होगा सिंपल 17,400। ये मेरे तीन चार टारगेट जो है ऑन द अपसाइड के होंगे अगर मैं ऊपर की साइड की बात करता हूँ। शॉर्ट मैं कब करूँगा, पहला ट्रिगर मेरे शॉर्ट करने का जो बनेगा वो बनेगा अराउंड 17,130 के नीचे, 17,130 का स्विंग। इस स्विंग के नीचे अगर मार्केट जाता है तो हमारा पहला टारगेट क्या होगा 17,075 का। 17,075 के नीचे अगर निफ्टी निकलता है तो एक बार के लिए 17,017 के लेवल्स हमें ऑन द डाउन साइड में देखने को मिल सकते हैं। तो ये हमारा निफ्टी के लिए भी हो गया। बैंक निफ्टी की बात करें तो परफेक्ट सीपीआर लेवल्स के ऊपर आज हमें बैंक निफ्टी ट्रेड करता हुआ दिखाई दिया, एक रेंज में घूमता हुआ हमारे लिए दिखाई दे रहा है। तो अब परफेक्ट ट्रेड बैंक निफ्टी में क्या बनता है, बैंक निफ्टी में अगर हम देखें तो हमारे पास एक रेंज बन गई है। रेंज कौन सी है, ऑन द अपसाइड में 36,850 ऑन द डाउन साइड में 36,450। ये हो गई हमारी 400 पॉइंट की रेंज। जब तक आप bank nifty में इस रेंज के अंदर हैं, आपको कुछ नहीं करना है। रेंज के अपर एंड पे रेजिस्टेंस मिलेगा, जैसे आपको रिजेक्शन कैंडल दिखे आप शॉर्ट कर दीजिए। रेंज के लोअर एंड पे आपको एक यहाँ पे हैमर काइंड ऑफ कैंडल बनती हुई दिखाई दे तो यहाँ पे आप बाय कर लीजिए। मार्केट इस रेंज में घूमता रहेगा। रेंज का आइदर साइड ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होगा तब अपने को एक अच्छा ट्रेड जो है वो मिल सकता है, ठीक है। तो ये ब्रेकआउट पे क्या लेवल्स ऊपर के निकल के आएंगे, अगर हम thirty six thousand, thirty six thousand eight fifty के लेवल को ब्रेकआउट देते हैं तो हम लोगों को thirty seven thousand forty first target अपना जो है वो देखने को मिलेगा। सेकंड टारगेट जो अपना होगा वो अपने को मिलेगा thirty six, thirty seven thousand one hundred and fifty का, और थर्ड टारगेट अपने के लिए होगा around thirty six, thirty seven thousand two hundred and fifty का। जो डाउन साइड के टारगेट्स होंगे thirty seven, thirty six thousand four fifty के नीचे पहला टारगेट जो हमें मिलेगा वो thirty six thousand three hundred and thirty का। सेकंड टारगेट जो हमारे लिए निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है thirty six thousand one hundred and twenty का। तो बड़े टारगेट डाउन साइड के भी हमारे लिए निकल के आ रहे हैं on the bank Nifty front. Data wise अगर मैं बात करता हूँ, निफ्टी का डेटा पॉइंट फोर सेवन का पीसीआर है, डेफिनेटली ओवरसोल्ड है। अगर गैप अप, अगर कल गैप अप नहीं होता है, कल भी गैप डाउन होता है, तो सर्टेनली बाउंस की एक्सपेक्टेशन बढ़ती जाएगी क्योंकि पीसीआर एक्सट्रीम ओवरसोल्ड टेरिटरी में पहुंचता जा रहा है। bank nifty की बात करें, पॉइंट फाइव फोर का पीसीआर है, इसका पीसीआर अभी भी उतना ओवरसोल्ड नहीं है। तो अगर बाउंस आने की प्रोबेबिलिटी मेरे को किसी इंडेक्स में ज़्यादा दिखाई दे रही है ड्यू टू पीसीआर, वो मेरे को इस वक्त निफ्टी में ज़्यादा दिखाई दे रही है कंपेयर टू bank nifty. अब हम आईटी सेक्टर की बात कर लेते हैं। आईटी सेक्टर का मैं चार्ट यहाँ पे लगाता हूँ, सीपीआर को मैं बंद कर देता हूँ एक बार के लिए और डेली चार्ट हम यहाँ पे लगाते हैं। देखिए आईटी सेक्टर एक चैनल में था, इस चैनल का लोअर एंड जो है आईटी सेक्टर अब टेस्ट करता हुआ हमारे लिए आ रहा है, ठीक है। लोअर एंड इस चैनल का टेस्ट करता हुआ आ रहा है, तो अभी भी जगह है। जगह कहाँ तक है आईटी सेक्टर में? एटलीस्ट अभी भी ये 32,400 तक की जगह इसमें दिखाई देती है, बट इतना नहीं कि हज़ार पंद्रह सौ पॉइंट और दोबारा से फॉल कर जाएगा। 32,350, 32,400 तक की जगह अभी भी आईटी सेक्टर में दिखाई देती है फॉल होने की, अगर ये फॉल करता है तो। फ्रेश सेल आपको तभी करना है जब ये 32,450 के नीचे जाता है आईटी सेक्टर, तब आपको यहाँ पे सेल करना है। अन्यथा मेरे हिसाब से 32,450 एक अच्छा बॉटम बन सकता है और देन यहाँ से हमें एक बाउंस बैक की प्रोबेबिलिटी दिखाई दे सकती है इन आईटी. ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, तो ज़्यादा पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। पैनिक तब होगा जब 32,450 के नीचे जाएगा, उसके बाद हम लोगों को 32,130 और अगर ये चैनल ब्रेकडाउन होता है देन सर्टेनली फिर बड़ी वीकनेस हम लोगों को देखने को मिल सकती है। तो ये चीज़ अपने को ध्यान में रखनी है। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।